नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने मेरी नज़र से। इन दिनों Bhagat Singh फैशन में है। हाल में Punjab के नए मुख्यमंत्री bhagwant mann ने अपनी शपथ समारोह Bhagat Singh के गांव में पूरा समारोह वहां पे हुआ। अ, अभी हाल में, अ, Bhagat Singh की एटी फर्स्ट मार्टिडम डे या फिर डेथ एनिवर्सरी भी मनाई गई। अचानक से एक तरह से Punjab सरकार और बाकी जगह भी देखा जा रहा है कि जैसे Bhagat Singh के याद, उनका अप्रोप्रिएशन की एक वेव चल रही है। इसी बारे में हम आज बात करेंगे। Bhagat Singh के अप्रोप्रिएशन पर उतना नहीं, लेकिन उनके रेलेवेंस की आज के समाज में खास तौर से जो युवा वर्ग हैं वो Bhagat Singh को कैसे देखें। सिर्फ क्या पीली पगड़ी पहने हुए एक आम, एक एवरेज नेशनलिस्ट लीडर के तौर पे देखें या फिर उनकी कुछ खास विशेषताओं को समझने की कोशिश करें। मैं बात करूंगा हमारे बहुत ही, अ, सीनियर, अ, इतिहासकार एस. Irfan Habib जी से, जो मेरे बहुत पुराने मित्र तो हैं ही, लेकिन साथ ही बहुत, अ, Bhagat Singh पे इनकी बहुत स्कॉलरली काम हुआ है। इनकी कई साल पहले, दस साल से भी पहले की किताब है to make the deaf hear, जो, अ, Bhagat Singh की खुद के उनके शब्द थे, ideology and programmes of Bhagat Singh and his comrades. तो इरफान भाई, Bhagat Singh आज Punjab सरकार के दफ्तरों में एक फोटो फ्रेम और बसंती पगड़ी जो मुख्यमंत्री कई सालों से पहन रहे हैं, लेकिन आज जैसे हर आम आदमी पार्टी का नेता Bhagat Singh को एस्टैब्लिश करने के लिए बसंती पगड़ी, तो महज एक सिंबल, सिंबोलिज्म के तौर पर Bhagat Singh को पेश करना। लेकिन आप बहुत सालों से आप Bhagat Singh के विद्वान रहे हैं, जो पढ़ते रहे हैं और जिनको पूरी तरह से डिसाइफर और डिकोड किया है। आज के, अ, कॉन्टेक्स्ट में, आज के हिंदुस्तान में Bhagat Singh की रेलेवेंस, उनकी इम्पोर्टेंस को हमको कैसे समझना चाहिए?
देखिए, मेरा, मेरा अपना स-, संबंध, जैसा आपने कहा, बड़ा पुराना है, चालीस साल से ज़्यादा हो गया Bhagat Singh को पढ़ते हुए और समझते हुए।
जी,
और Bhagat Singh के, हाँ, स्टूडेंट, स्टूडेंट या स्टूडेंट डेज से मेरा पीएचडी प्रोग्राम था, तो ज़ाहिर है कि, और फिर वो पढ़ते पढ़ते Bhagat Singh का एक जीवन मेरे अपने उस सोच में भी रा-, शामिल हुआ, इंटरनलाइज भी हो गया।
स्टूडेंट के दिनों से आपकी रिसर्च उसी पे थी। जी, इंटरनलाइज हो गया आपको उसमें।
धर्म की तरफ मेरा अपना रवैया बहुत कुछ बदला, मतलब बहुत धार्मिक हम कभी भी नहीं थे, लेकिन Bhagat Singh ने और फासला कर दिया उस पूरी सोच से।
जी, Bhagat Singh धार्मिक नहीं थे।
तो ये एक, ये एक Bhagat Singh का नहीं, बिल्कुल नहीं। Bhagat Singh शुरू में शुरू में धार्मिक है, Bhagat Singh शुरू में धार्मिक है वो तो एक, अब इसी से बात शुरू करते हैं।
नहीं, मैं वही उसी को एस्टैब्लिश, हाँ शुरू में है।
Bhagat Singh एक ऐसे परिवार से थे, एक ऐसे सिख परिवार से थे जो गिने चुने लोग उस उस तरह के होते थे, जैसे आर्य समाजी सिख परिवार।
हम्म।
Punjab में आर्य समाजी सिख परिवार बहुत कम है।
सिख परिवार बहुत कम मिलते।
उनके दादा सरदार अजी सरदार अर्जुन सिंह जो जो पहले आर्य समाज से जुड़े, उसके बाद सरदार किशन सिंह, उनके और बाकी भाई, वो सब परिवार जुड़ा रहा।
जी। हम्म।
लेकिन सिख रहे, लेकिन आर्य समाज के दयानंद सरस्वती के के की विचारधारा से संबंध रहा उनका, संबंध रहा।
शा हाँ।
तो Bhagat Singh ने भी शुरू में गायत्री मंत्र भी पढ़ते थे, खुद लिखा है, गायत्री मंत्र भी पढ़ते थे और उनके जो पत्र हैं उसमें आप कैसे पत्र को अंत करते हैं वो भी आपको उससे अंदाज़ा हो जाएगा। और बाद बा, लेटर बाद की जो कॉरस्पॉन्डेंस है उसमें वो कैसा बदलाव आता है उससे आपको आइडिया हो जाएगा। मैं नास्तिक क्यों हूँ, उसमें उन्होंने साफ तौर से लिखा कि मैंने जीवन शुरू ही किया था एक धार्मिक परिवार में और धार्मिक हाँ अंत होते होते उन्होंने अपने आप को नास्तिक डिक्लेयर किया, हुए नहीं, वो तो पूरा स्टेटमेंट है।
जी। और अंत आते आते वो नास्तिक हो गए पूरी जी।
और उसके बारे में बात करूँगा बाद में थोड़ी सी। लेकिन आपने जो पीली पगड़ी और ये इसकी बात किया है, ये तो असल में bhagwant mann की अपनी चॉइस है। bhagwant mann जब राजनीति में नहीं थे तब पगड़ी भी नहीं थी ना।
जी।
हमने तो bhagwant mann को देखा है, टेलीविज़न शोज़ में देखा है, और जो उनकी अपनी चॉइस है उसमें हमें कोई एतराज़ नहीं।
जी बिल्कुल। ये उनकी पब्लिक इमेज है।
हाँ, पब्लिक इमेज है और उसमें कोई एतराज़, उसको हमें कोई एतराज़ करना भी नहीं चाहिए, ना कोई मतलब है।
हाँ जी, इसको लेके हमें टिप्पणी नहीं करनी है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन आप जब पगड़ी पहनते हैं, पीली पगड़ी पहनते हैं, तो आपकी चॉइस है, उस पर वो भी आपका अधिकार है।
जी। बिल्कुल।
आप वो पगड़ी Bhagat Singh को क्यों पहनाना चाहते हैं?
जी।
bhagwant mann पहन सकता है, उस पर हमें कोई एतराज़ नहीं। आप Bhagat Singh को पगड़ी, पहली बात तो पगड़ी क्यों पहना रहे हैं?
Bhagat Singh को एक सर्टन इमेज प्रदान किया जा रहा है।
Bhagat Singh को सिख बनाना और उसके पास पीली पगड़ी वाला सिख बनाना, भाई जो आदमी सिख अपना धर्म को त्याग दिया, जिसने अपने बाल कटाए, केश कटाए, और एक एक उसका चार फोटो Bhagat Singh के हैं, तीन सफ़ेद पगड़ी वाले हैं स्टूडेंट डेज से, और एक उनका कैप में है, हैट में है, जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर, सबसे ज़्यादा पॉपुलर है, वही आइडेंटिटी है Bhagat Singh की।
हाँ। जी। जी बिल्कुल, जो सबसे ज़्यादा लोकप्रिय है। जी बिल्कुल।
तो उसमें तब्दीली करने की ज़रूरत क्या है? ये सिर्फ एक सिंबॉलिक अटेम्प्ट है, क्योंकि Bhagat Singh का इस्तेमाल राजनीति में करना है, उनके राष्ट्रवाद को, उनकी शहादत का इस्तेमाल करना है, जैसे और लोगों ने किया। आप उसको और ज़्यादा एग्रेसिवली करना चाहते हो, अंबेडकर और Bhagat Singh की फ़ोटो आप दीवार पर टांगना चाहते हो, जैसे हमने इतने नेताओं को दीवार पर टांगे रखा।
दरअसल इस पे इस पे मैं काफ़ी समय से मैंने सोचा है।
हम्म।
समस्या ये कि हिंदुस्तान में आज के युग में ज़्यादातर जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं वो लोग की एक लेगेसी नेशनल मूवमेंट में नहीं जाती है।
हम्म।
तो उस मूवमेंट की लेगेसी को एस्टैब्लिश करने के लिए इनकी ज़रूरत है किसी ना किसी नेता को अप्रोप्रिएट करने की।
बिल्कुल।
भारतीय जनता पार्टी लगातार सरदार पटेल को अप्रोप्रिएट करते आई है, जबकि सरदार पटेल और उस समय की संघ परिवार के बीच में बहुत मेजर फैसले थे।
बहुत हम्म।
सरदार पटेल के जो भी मतलब पोजीशंस रहे हों संघ, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के बारे में, वो अलग है। सिमिलरली आम आदमी पार्टी का कोई कनेक्शन नहीं है राष्ट्रीय आंदोलन के साथ, तो इसीलिए अपने नेता सबको ही अपने कि हम उनके लेगेसी में हैं। तो आज के युग में क्या कोई राजनीतिक दल Bhagat Singh की लेगेसी को क्लेम कर सकती है?
कोई राजनीतिक राजनीतिक दल नहीं कर सकता है, क्योंकि कोई Bhagat Singh की विचारधारा की बात कोई करता नहीं है।
जी। जी।
अभी आम आदमी पार्टी, मुझे तो बड़ी खुशी हुई कि इन्होंने कम से कम बात करना शुरू किया। आप फोटो से आगे बढ़ने की कोशिश करें, Bhagat Singh ने क्या क्या विचार छोड़े, क्या व्यक्तित्व था Bhagat Singh का, क्या लिखा, किस तरह का हिंदुस्तान वो चाहते थे, हैं?
जी। जी।
जो उनका सपना अधूरा। आप केजरीवाल जी बहुत सारे भाषण करते हैं, एक सेकंड, वो उसमें कहते हैं कि मैं अंबेडकर का सपना पूरा कर रहा हूँ।
तो हमें बताएँगे कि, कि हाँ। जी।
अरे भाई, जो अंबेडकर का सपना पूरा कर रहे हो पॉलिसीज़ में एजुकेशन को लेकर, Bhagat Singh का सपना भी पूरा करो, जो सपना था कि गरीबी अमीरी का में दूरी खत्म होनी चाहिए, सांप्रदायिकता देश से खत्म होनी चाहिए, जातिवाद खत्म होना चाहिए, है ना, इंटरनेशनलिज्म की बात करते थे। तो भाई सपना तो Bhagat Singh का भी था, आप सिर्फ अंबेडकर का सपना क्यों पूरा कर रहे हो, दोनों का करो। तो एक को आपने दीवार पर टांग दिया, है, उसके अलावा आप कुछ बात नहीं करते, पगड़ी पीली बना दी, जो जो इतिहास का हिस्सा नहीं है।
वो उनकी आइडेंटिटी नहीं थी।
तो ये ये सब, इस इस सब चीज़ से दुख होता है कि आप वही काम कर रहे हैं जो और पार्टियां करती रही हैं, जिन्होंने कभी उसको फॉलो नहीं किया।
जी।
आपने नाम लिया बार बार, बड़ी अच्छी बात है, लेकिन उस नाम से थोड़ा आगे बढ़े, अपनी गवर्नेंस में Bhagat Singh को इस्तेमाल करें।
आपने कुछ देर पहले बोल रहे थे कि Bhagat Singh ने यूनिवर्सल ब्रदरहुड की बात की थी, तो क्या था यूनिवर्सल ब्रदरहुड का जो Bhagat Singh का आइडिया था, उसे वो क्या मीन करते थे और आज के भारत में उसकी रेलेवेंस क्या है,
देखिए, Bhagat Singh ने का जो वो लेख है वो शुरू होता है वासुदेव कुटुंब कुटुंबकम कुटुंबकम से, हाँ,
जो आज के रेजीम का मंत्र है।
मंत्र है, मंत्र है, उससे वो शुरू करते हैं और वो कहते हैं कि साहब हमारे पूरे दुनिया में इंसानियत से बड़ी कोई चीज़ नहीं है, है ना।
जी।
यूनिवर्सल ब्रदरहुड सिर्फ तब पैदा हो सकता है जब आप आपसी मतभेद छोड़ें, आप इंसानियत की तरफ बढ़ें, ह्यूमैनिटी की बात करें, है ना।
हम्म।
लंबा चार पांच पेज का लेख है वो, तो बहुत सारी बातें हैं, लेकिन सेंटिमेंट, जनरल रनिंग सेंटिमेंट ये है।
जी।
और कोशिश यही किया बताने की कि भाई आप, और सत्रह साल की उम्र में ये आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है कि वो आदमी नौजवान है, सत्रह साल की उम्र सिर्फ है।
मतलब दूसरे को अपनाने की बात कर रहे हैं, उनके विचार को एक्सेप्ट करने की बात कर रहे हैं।
एक्सेप्ट करने की, बिल्कुल बिल्कुल। और उसी उसी लेख में आ, मुझे जहाँ तक याद पड़ता है वो बहुत सी चीज़ों की बात करते हैं, उसमें सावरकर के अठारह सत्तावन की किताब की भी जिक्र है और बस एक वही जिक्र आता है जिसका इस्तेमाल,
जी। अठारह की सावरकर की किताब का जिक्र किया, लेकिन जो बाद के जो सावरकर हैं वो उससे बिल्कुल विपरीत है उसका।
हाँ, उससे उनका उनका वही तो वही वही मैं वही बात मैं कह रहा हूँ कि अभी कुछ दिन पहले एक लेख किसी हिंदी अखबार में छपा जिसमें ये कहने की कोशिश किया कि सावरकर और Bhagat Singh में बड़ा प्रेम था और सावरकर ने तो Bhagat Singh के बारे में बहुत अच्छी अच्छी बातें की, कविताएं भी लिखी, जो ऐतिहासिक तथ्य नहीं है, कोई था ही नहीं।
जी। हम्म।
Bhagat Singh की फांसी के बाद कोई स्टेटमेंट नहीं आया, कोई श्रद्धांजलि नहीं आई, ना राष्ट्रीय ना राष्ट्रीय राष्ट्रीय स्वयंसेवक से आई, ना कुछ।
जी। जी। ना सावरकर से आया, ना राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ से आया।
पेरियार ने तमिलनाडु में बैठ के एक बड़ा सा लेख लिखा जिस पर मैंने हिंदू में एक, एक आर्टिकल कई साल पहले लिखा था, लेकिन इन्होंने कुछ नहीं लिखा।
जी। जी।
तो ये ये सब चीज़ें हमारे इतिहास का हिस्सा है, तो उसको आप नहीं भुला सकते। आज जो गुमराह आप करने की कोशिश कर रहे हैं उससे नतीजा ये निकलता है कि आप Bhagat Singh को सिर्फ राष्ट्रवादी डिक्लेयर करके अपनी जो आज की राजनीति है, जो सोच है, उसका हिस्सा बनाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि Bhagat Singh की विचारधारा से आपका कोई तालमेल नहीं है।
मतलब एक खास किस्म की Bhagat Singh की जो आइडियोलॉजी थी, जो विचारधारा थी, उससे उनको डीलिंग करके उनको एक बिल्कुल एक आम एवरेज राष्ट्रीय आंदोलन का नेता के तौर पे पेश किया जा रहा है।
आप ये आप ये देखिए, मैं क्योंकि समय बहुत कम है इसलिए मैं आपको दो दो उनके लेख का जिक्र कर देता हूँ जिससे आज की जो हमारी राजनीति है उसके परिप्रेक्ष्य में वो रेलेवेंट है।
जी। जी, बातचीत है उस, हाँ।
जैसे कीर्ति अखबार निकला करता था अमृतसर से, जो Sohan Singh Josh workers and peasants party के लीडर हुआ करते थे, उन्होंने लाहौर से Bhagat Singh को, एक नौजवान को बुलाया कि भाई यहाँ आके एडिटोरियल काम में थोड़ी मदद करो।
जी।
वो आके कुछ महीने रहे और मई, जून, जुलाई, अगस्त 1928 में लगातार जो इश्यूज निकले उनमें दो, एक एक दो दो तीन तीन आर्टिकल Bhagat Singh ने खुद लिखे।
जी।
किस तरह की आर्टिकल्स हैं? रिलीजन एंड पॉलिटिक्स, है ना, धर्म और राजनीति, स्टूडेंट एंड पॉलिटिक्स, है ना, सांप्रदायिकता और और राजनीति या उससे निपटने के सॉल्यूशंस, है ना,
जी।
अनटचेबिलिटी के इशू पर बड़ा सा आर्टिकल।
जी।
तो ये ये Bhagat Singh के सारे बड़े प्रिय सब्जेक्ट थे उस वक्त के जो हिंदुस्तान था उसमें जो वो देख रहे थे। और मैं अक्सर ये कहता हूँ कि Bhagat Singh उन लोगों में है जिसने इस छोटी सी उम्र में कोई विषय ऐसा नहीं था जो इम्पोर्टेंट हो और उस पर उन्होंने कमेंट ना किया हो।
हम्म।
हर चीज़ पर कोई ना कोई कमेंट, चाहे छोटा हो बड़ा हो, ज़रूर कुछ ना कुछ लिखा। अब सांप्रदायिकता वाला जो जो आर्टिकल है उसमें वो वो, वो दो चीज़ों पर मैं ज़्यादा टाइम नहीं है इसलिए मैं सिर्फ दो चीज़ पे बात करूँगा जो आज रेलेवेंट है।
उस वक्त की पॉलिटिकल लीडरशिप और उस वक्त की प्रेस दोनों के बारे में कमेंट है जो आज आज भी रेलेवेंट है।
आज भी रेलेवेंट है। जी।
वो कहते हैं, और वो उस समय की पॉलिटिकल लीडरशिप की बात कर रहे हैं, आज की पॉलिटिकल लीडरशिप तो बौनी है, वो तो बड़े लीडर थे उस समय के, किसी भी पार्टी के हों, हमसे, हम चाहे कितना भी डिसएग्री करते हैं उनसे, लेकिन वो बड़े लोग थे, है ना।
जी। जी बिल्कुल, बड़े लोग।
आज के लोग तो कंपेयर ही नहीं कर सकते अपने आप को। लेकिन उस लीडरशिप के बारे में भी Bhagat Singh कहते हैं कि ये लीडरशिप, इस हमारे आज के राजनेताओं ने हमारे देश को बांटा है, सांप्रदायिकता फैलाई है, ये पॉलिटिकली बैंकरप्ट है, ये Bhagat Singh के वर्ड्स हैं। राजनीतिक दिवालियापन हमारी लीडरशिप का है। तो ये मायूसी है Bhagat Singh की उस वक्त की लीडरशिप से 1928 में। उसके बाद वो प्रेस पे कमेंट करते हैं, और उस वक्त तो सिर्फ प्रिंट प्रेस मीडिया था, प्रिंट मीडिया है, प्रिंट ही था।
उस वक्त तो ज़्यादातर प्रिंट ही, मतलब पूरा प्रिंट ही था, और उसमें भी अंग्रेजी और ब्रिटिश कंट्रोल्ड प्रेस काफ़ी।
उस पे, उस पर वो कहते हैं कि साहब हमारी जो प्रेस है वो कितनी इर्रेस्पॉन्सिबल है, वो भड़काऊ हेडलाइंस लगा के लोगों को लड़वाती है, जबकि उनका मकसद होना चाहिए आपसी भाईचारा बढ़ाना, साझी राष्ट्रीयता पैदा करना।
जी।
ये Bhagat Singh के शब्द है, मेरे नहीं है।
हम्म।
साझी राष्ट्रीयता पैदा करना, आपसी भाईचारा बढ़ाना, उसके बजाय ये लोग उकसाते हैं, प्रोवोकेटिव हेडलाइंस देते हैं।
आप प्रेस की बात कर रहे हैं, माफ़ कीजिएगा मैं थोड़ा समझने की कोशिश कर रहा हूँ। मैंने एक अंग्रेजी अखबार का हेडलाइन देखा है उस पीरियड का, Bhagat Singh के मतलब राष्ट्रवादी एक्ट के बाद, रेड्स बॉम्ब सेंट्रल लेजिस्लेचर, ये था।
हम्म, हाँ, हम्म, या, या।
रेड्स मतलब कम्युनिस्ट। तो ये जो उनको कम्युनिस्ट की लेबलिंग हुई, ये कैसे हुई और किन कारणों से हुई और ये किस हद तक इसको आप सही मानते हैं?
ये ये ऐसा है कि उस समय की जो जो बोल्शेविक जो क्रांति थी रूस की, उसका डर अंग्रेजी साम्राज्यवाद को,
जी। रूस में मतलब सोवियत यूनियन में।
हाँ, सोवियत यूनियन में उसका डर हमेशा से लगा रहता था।
जी।
जो भी कुछ होता था हिंदुस्तान में वो वो एक कम्युनिस्ट एक्शन होता था।
कम्युनिस्ट, हाँ, मतलब ब्लेम करना है किसी को, कम्युनिस्ट को कर दो,
हाँ, वो वो हमेशा मतलब भाई ऐसा है कि लाला लाजपत राय का कमेंट है Bhagat Singh के बारे में कि ये लोग मुझे लेनिन बनाना चाहते हैं।
तो तो अंग्रेज भी करते थे। जी। हम्म,
हाँ? लाजपत राय ने लिखा खुद कि Bhagat Singh जैसे लोग मुझे लेनिन बनाना चाहते हैं।
जी। जी। जी बिल्कुल।
तो ये ये एक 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 डर बना हुआ था हर लोग हर हर नेता के दिमाग में हिंदुस्तान के, जो जो उस उस आइडियोलॉजी विचारधारा से एग्री नहीं करते थे, और अंग्रेजी साम्राज्यवादी जो जो शासन था वो तो डरता ही था।
जी।
तो ये ये जो भी लोग करते थे इनके बारे में मालूम था कि ये क्या क्या पढ़ते हैं, क्या बोलते हैं, कोर्ट में Bhagat Singh क्या बोलते हैं, नारे ये कौन से इस्तेमाल करते हैं, उस सबसे अंदाज़ा ये लगा ले, लगा चुके थे सब लोग कि ये किस विचारधारा से प्रेरित हैं, हाँ, किस तरह का हिंदुस्तान बनाना चाहते हैं।
जी। अमीरी गरीबी की दूरी खत्म करना चाहते हैं तो ज़ाहिर
हाँ, अमीरी गरीबी के दूर, workers of the world unite, सारी मजदूर दुनिया के मजदूरों एक हो, हिंदुस्तान जिंदाबाद, इनकलाब जिंदाबाद। इनकलाब क्या है, Bhagat Singh ने उसके बारे में भी डिफाइन किया। इनकलाब को इस्तेमाल, जैसे Bhagat Singh का इनकलाब कोई राजनीतिक क्रांति नहीं है।
किस तरह से डिफाइन किया था इनकलाब को? हम्म।
वो लिखते हैं कि भाई मेरा मतलब ये नहीं है कि कोई राजनीतिक क्रांति हो जाए और यहाँ का जो जो एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर है वो बदल जाए, सामाजिक क्रांति होनी चाहिए। जब तक सामाजिक क्रांति नहीं होगी, जब तक जाति भेद ख़त्म नहीं होगा, जब तक सांप्रदायिक भेद ख़त्म नहीं होंगे, जब तक वर्ग भेद ख़त्म नहीं होंगे, अमीर गरीब का फासला दूर नहीं होगा, जब तक 98% लोगों का शासन हिंदुस्तान में नहीं होगा, 2% इलीट जब तक शासित शासन करते रहेंगे, तब तक इनकलाब अधूरा है।
जी।
तो Bhagat Singh का तो का तो इनकलाब ये है। और ये भी कहा साथ में, रिफॉर्म नहीं चाहिए हमको, रिफॉर्म से कुछ नहीं होता है, क्रांति चाहिए, आमूल चूल परिवर्तन सामाजिक ढांचे में, राजनीतिक ढांचे में होना चाहिए, तभी हम देश को बदल सकते हैं। और ये भी साफ कहा कि हमारा जो लड़ाई है वो कोई हमारी आज़ादी तक लड़ाई सीमित थोड़ी है। आज़ादी के बाद अगर काले अंग्रेज़ आ जाते हैं,
हम्म।
पैसे वाले हिंदुस्तानी, या दोनों मिलके शासन करते हैं, ये सिर्फ काले हिंदुस्तानी शासन करें अमीर, तब भी लड़ाई जारी रखनी पड़ेगी।
जी। जी जी।
क्योंकि हमारा तो मिशन पूरा तब होगा जब गरीबों की गरीबों को सहारा मिले, गरीबों को आवाज़ मिले और उनकी भागीदारी हो शासन में।
जी।
तो ये जो जो आप आम आदमी पार्टी की बात सरकार बनाती है Punjab में, इन पर इस पर चलो ना।
जी।
पीली और सफ़ेद पगड़ी की बात करने से फ़ायदे क्या है? हा? ये Bhagat Singh तो ये दे गए हैं आपको विरासत।
फ़ोटो फ्रेम बनाने की बात है।
हाँ,
मैं एक चीज़ के बारे में कई बार डेलिबरेट करता हूँ, खासतौर से Bhagat Singh के कॉन्टेक्स्ट में, क्योंकि बहुत ही युवा थे जब उनकी उनको फांसी दे दी गई थी। <clears throat> कि मान लीजिए अगर हम काल्पनिक किसी चीज़ को इमेजिन करें कि Bhagat Singh की फांसी नहीं हुई होती तो वो किस तरह के नेता बनते, और अगर आज के हिंदुस्तान में होते तो Bhagat Singh क्या आज के किसी पार्टी को, खासतौर से आम आदमी पार्टी हो या भारतीय जनता पार्टी हो या इवन इंडियन नेशनल कांग्रेस हो, क्या इनको, या फिर कम्युनिस्ट पार्टीज भी आज के, तो क्या इनको समर्थन देते, उनके साथ खड़े होते?
ऐसा है कि ये सवाल
मतलब बहुत ही ये जो है उनकी पॉलिटिक्स को आज के पॉलिटिक्स में टेलीस्कोप कर रहा हूँ।
मैं मैं इस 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 प्रश्न का जवाब बहुत बार, ये इस तरह का सवाल बहुत बार किया जाता है।
जी।
कल भी हुआ सोनीपत में जहाँ मैं बोल रहा था, और वहाँ मैंने यही कहा कि भाई दुख होता है कहते हुए, लेकिन हकीकत यही है कि अगर Bhagat Singh ज़िंदा होते तो वो अपनी पेंशन की लड़ाई लड़ रहे होते जैसे और स्वाधीनता संग्राम के लोग लड़ते रहे हैं, ना? वो इज़्ज़त ना होती जो आज इज़्ज़त है उनकी। आज हम उनको इसलिए याद करते हैं क्योंकि उस आदमी ने बहादुरी से अपनी जान दी। जो लिखा वो हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि वो एक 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 आइकॉनिक इमेज हमारे लिए पीछे छोड़ के गया, है ना।
हम्म।
और अगर ज़िंदा रहते, बहुत सारे लोग ज़िंदा रहे, किसको याद करते हैं, कितने लोगों को याद करते हैं हम? ऐसा थोड़ी है कि वो बाकी लोग महत्वपूर्ण नहीं थे। यशपाल ने बहुत कुछ लिखा है, है ना।
जी।
शिव वर्मा ज़िंदा रहे कानपुर में, बहुत सारी संस्मृतियाँ लिखी अपनी, बहुत सारी चीज़ें लिखी, बड़े सोचने वाले व्यक्ति थे, Bhagat Singh के बड़े क्लोज साथियों में थे, ये लोग ज़िंदा रहे।
जी।
जयदेव कपूर बड़े क्लोज थे, थिंकर थे, वो ज़िंदा रहे।
जी।
पृथ्वी सिंह आज़ाद जिनसे मैं मिला भी हूँ, शिव वर्मा से मिला हूँ, जयदेव कपूर से मिला हूँ, तो सब हमारे एटीज़ तक ज़िंदा रहे ये लोग।
जी। हम्म।
और मनमन नाथ गुप्ता से मैं मिला, निज़ामुद्दीन ईस्ट में रहते थे, बहुत कुछ लिखा, दे लिव डेंजरसली, बड़ी खूबसूरत किताब। तो ये सब लोग ज़िंदा रहे और हम जानते हैं किस तरह की ज़िंदगी उन्होंने गुजारी, गुमनामी की ज़िंदगी। एक एसोसिएशन freedom fighters की, उसके मेंबर थे, वो अपने प्रोग्राम करते रहते थे, आज़ादी की अपनी लड़ाइयों को याद करते रहते थे। तो मुझे नहीं लगता कि Bhagat Singh के साथ हम इससे बेहतर कुछ कर, कर पाते। आज कम से कम शहीद होने के बाद उनको याद कर लेते हैं, बात कर लेते हैं, बात तक ही सीमित है, उससे ज़्यादा तो कुछ है नहीं। वो दुख की बात है, इससे ज़्यादा होना चाहिए।
हिंदुस्तान के डेमोग्राफी में जो मेजॉरिटी के लोग हैं, हम लोग, हम और आप मेजॉरिटी सेक्शन के सदस्य नहीं हैं, हम लोग अब माइनॉरिटी में हो गए अपने उम्र के हिसाब से। तो जो मेजॉरिटी है, जैसे 60% के ऊपर के आज के हिंदुस्तान के लोग 35 साल से कम के हैं, जिनकी सारी कंस्ट्रक्टेड मेमोरी है और अंडरस्टैंडिंग है Bhagat Singh के बारे में, उनके लिए आप Bhagat Singh को कैसे इंट्रोड्यूस करेंगे और उनको क्या उपदेश देंगे कि Bhagat Singh को किस तरह से याद करें? Punjab सरकार या फिर आज के पॉलिटिकल नेता के भाषणों में, उनके फोटो फ्रेम्स में से, या किस तरह से?
मैं, मैं ये बात बार-बार बोलता हूँ और पिछले दो दिनों में बोली है जगह-जगह कि Bhagat Singh को याद करने के लिए आपको ना मेरा लिखा हुआ पढ़ने की ज़रूरत है, क्योंकि उसमें आपको कहीं ना कहीं कोई प्रेजुडिस मेरे अपने सोच शामिल हो सकती।
आपके अपने विचार मिलेंगे।
Bhagat Singh, Bhagat Singh ने तो विरासत छोड़ी है जो आज हिंदी में भी मौजूद है, जो अंग्रेज़ी में भी है, जो और भाषाओं, भाषाओं में भी जिसका तर्जुमा ट्रांसलेशन हुआ है, आप उसको पढ़िए। मैं नास्तिक क्यों हूँ, एक सेमिनल ऐसे जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जिसमें सबसे ज़्यादा सोच Bhagat Singh देखने को मिलती है, आप पढ़ें उसको। और वो मैं बार-बार कहता हूँ ये कि वो, वो आर्टिकल जिसका टाइटल बड़ा प्रोवोकेटिव है, वो सिर्फ भगवान के ख़िलाफ़ लड़ाई नहीं है,
जी।
वो तो है ही, लेकिन उसके अलावा है, जैसे वो उसमें बात करते हैं जो आज के नौजवानों को ज़रूरत है, साइंटिफिक टेम्पर होना चाहिए, रैशनल थिंकिंग होनी चाहिए, अंधभक्ति नहीं होनी चाहिए, आज आज की जो कम्युनलिज्म नहीं होना चाहिए, हाँ, मानवतावाद होना चाहिए, गरीब गरीब अमीर का फ़र्क मिटना चाहिए।
जी। जी। कम्युनलिज्म नहीं होनी और गरीबी और अमीर, गरीब और अमीर में जी।
तो ये सब चीज़ें उस उस मैं नास्तिक क्यों हूँ उस आर्टिकल उस आर्टिकल में है। और भगवान के बारे में तो यही है कि भाई भगवान की हमें ज़रूरत नहीं है। जब आदमी एडवर्सिटी में परेशानी में होता है तो भगवान को याद करता है है ना?
जी।
और सारी दुनिया की का इतिहास यही है, यही लिखते हैं वो।
जी।
और मुझे ज़रूरत नहीं है क्योंकि मेरे पास अपनी एक सोच है, मेरे पास दिमाग है, मैं उसका इस्तेमाल करता हूँ, सबको उसका इस्तेमाल करना चाहिए।
जी।
और अंधभक्ति के बारे में कहा गा, गांधी के के कॉन्टेक्स्ट में बोल रहे हैं उस समय, क्योंकि वो कहते हैं कि साहब आप हमारा जो समाज है, देश है, वो एक लीडर के पीछे लगा है। हाँ, मुझे एतराज़ नहीं है, ज़रूर कीजिए, लेकिन सवाल उठाइए, सोचिए, क्रिटिकल थिंकिंग होनी चाहिए, अंधभक्ति नहीं होनी चाहिए, ना।
जी। जी।
जो आज कितना रेलेवेंट है वो आप बेहतर समझते हैं, हैं?
समझ समझ ही सकते हैं।
तो ये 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 Bhagat Singh ने तो विरासत ये छोड़ी हमें, तो नौ, नौजवानों को तो ये सब चीज़ पढ़ना चाहिए, वो सब ना पढ़ें जो हम लिख रहे हैं, वो पढ़ें जो Bhagat Singh ने लिख कर हमें हमें दिया है, जिसको हम पलट के देखते नहीं।
जी, और उसको याद करने की ज़रूरत। जी, धन्यवाद इरफान भाई, आपने मतलब Bhagat Singh के रेलेवेंस को बहुत अच्छी तरह से समझाया और क्यों वो महत्वपूर्ण है, उनको सही तरीके से याद करना और समझना बहुत ज़रूरी है। तो ये थी हमारी आज irfan habib जी से बातचीत। Bhagat Singh के बारे में समझना बहुत ज़रूरी है। इनकलाब जिंदाबाद सिर्फ बोलना ज़रूरी नहीं है, लेकिन समझना ज़रूरी है कि Bhagat Singh क्या मीन करते थे इनकलाब जिंदाबाद। ये कार्यक्रम ख़त्म होने के बाद आप ज़रूर पढ़िएगा और अपने मन में उसी तरह से इनकलाब जिंदाबाद बोलिएगा जैसे Bhagat Singh चाहते थे। नमस्कार।